तमिलनाडु के मंत्री वी सेंथिल बाला जी को धन सोधन रोक्थाम कानून के प्राउधानों के तहत ग्रफतार किया गया है और पूछताच के एक लंबे सत्र के बाद उन्हें गिरफतार किया गया है वहीं उन्हें बेचेनी की सिकायत के बाद सहर के एक सरकारी अस्पताल में भरती कराए गया था और जहां डॉक्टरों ने उनको बाईपास सरजरी करवाने की सलाह दी है नमस्कार मैं हूँ राजेस और आप देख रहे हैं नियाई टीवी तमिलनाडू में कल रात विस सेंथिल की गिरफतारी को लेकर एक तरफ जहां कॉंग्रेस के साथ पूरा विपक्ष बीजेपी पर हमलावर है वही कॉंग्रेस के अध्याच्छ मलिका अरजुन खडगे ने इसे बदले की करवाई करार दिया है हमारे साथ मौझूद है मुंबाई के हैं एक यूवक जो यूटूब पे काफी वाइरल है कि अखिर आधि इस पूरे मामले को ले कर यह किस तरीके से देखते हैं आप अपना नाम बाता है , नाम घुक है आइब बताओ तमिलनाडु में जो के रहोhus का रहुए ba i current i a t अब इस नजर से देखते हैं कि जब से यह नो सालों में हमने सरकार में देखा कि जो भी E.D. और CBI की कारवाई होती है और शिफ विपक्षियों पर होती है और सत्ता में भी भश्तचार ब्याप्त है लेकिन किसी पर कारवाई होते नहीं देखे हैं जब कि इसके पिछली सरका पर जो मनमोन सिंग सापकी थी तब हमने देखा था कि यह राजा जो है टूजी स्पेक्ट्रम में करणी मोजी यह लोग जेल तक गए थे और कोल गोटाले में खुद परदान मंतरी जो उस समय के तत्कालिन परदान मंतरी थे उनके ओपर भी जाज बैटी थी लेकिन इस सरक पर डर दिखा करके अपनी पार्टी में या तो सामिल कर लिया जा रहा है और या फिर उस सरकार गिरा कि उनके साथ दूसरा सरकार बना दिया जा रहा है यह उसका एक्जांपल महराष्ट्रा है कि आपको पता हुगा कि जो अभी के मुख्य मंतरी एक नाज सिंदे साप उनक करवाई की बाद चली तो फीर इनोंने कभी भागे सूरत तो कभी भागे गवाती उसके बार शरकार बना लिया तो यह चुट उचीज हम देखी रहें और सबसे वड़ी बात है कि कि सिव शेना सिव सर्ない कि बाद करते हैं mais तो यह किते है कि नहीं मेरी शेना है तो जंता दे तो पिछले दर्वावजे पर हम अपने वोटों का लट लेके हम जनता ही बैठने वाले हैं और इंको ड़ाएंगे और आप देख भी रहें कि लोग दोड़ना भी चालू हो गया अभी इनकी एक मंत्री भी डोड रही थी धावक बनके और इसके पहले एक मुक्यमंत्री जो है में पूर उपर मुल कमेंटरी हैं और आरस्तान में जाके भाचन दे रहते हैं और जनता उनके विरोद में नारे लगा रही थी तो सबाचोड के चले गए तो अभी इसी तरह का कॉमेडी होगा जो अज़ाद 24 में संजे राउद भी एडी को लेकर बयान दिया है कि अगर एडी का रवाई नहीं करती तो आज सरकार फिरसे मैं यह बात तो मानता ही हूं सर वो इसलिए भी क्योंकि जो कोवीड का जो इत्ता बड़ा मामारी था उस कोवीड में भी जो उदो ठाकरे ने जबके आपको पता होगा कि यह पुरी जनता देख रही होगी कि उस समय जो सबसे जादा जो एशिया का सब्से बड़ा स्लम एरिया शाइन धरावी है उसमें कोरोना इसकादर फैलने का यह खत्रा भी था और फैल भी रहा था फिर भी उन्होंने उसको इतना अच्छा कोंट्रोल किया उसको भी इतना अच्छा कोंट्रोल किया और जगर रगा लोगों को खाने पीने का भी शामन का मतलब मोहिया तो इसी वज़र से तो पुरे देश के मुन्तरियों में उद्व ठाकरे जी का नाम था और उद्व ठाकरे जी ने जिस तरह से दाइसाल जो सरकार चलाई ती उसका आज भी महारास पुरा तारीफ परता है तो यह जो चोड दरवाजे से जो आई है सरकार वो तो इरी के वहरों से आई है जो संजे राओट भी बोली रहे हैं खुछ संजे राओट पर भी इस तरह का जो जाच चला था बाद में संजे राओट जी निकल के भी आए तो जो डर नहीं डर रहा है उनको तो और भी जाद जा रहा है जैसे आप तो जनता हम है हम ही वोटर है हम देख भी रहे हैं और इस बार चोड़िस में में बार बार कहें भी रहा हूं कि हम लों मुद्जों के अधार पर वोट करेंगे जो हमारा बेसिक मुद्दा है शिक्चा स्वास रोजगार और महिला सुरक्षा की इसके वज़े से सरकार गिर गई आपको भी पता मीडिया से और आपको देखे थे परताफ सरनाइक प्रविजाच चल रही थी एक नाशिंदेजी पर बेद जाच चल रही थी और भी कई लोगों पर जाच चल रही थी तो यह सब चीजे हैं तमिलनाडू के वी सेंथिल को लेकर कह रही है बीजेपी के पहले जाच पड़ताल किया गया इसके बाद गिरफतारी की गई किस तरीके से देख रहे हैं सर एक बाद बताईए कि सब कुछ तो उनी के पास है हम जनता के पास और विपक्ष के पास क्या है अब विपक्ष भी कहीं डिखता नहीं है तो हम जनता आगे आ करके विपक्ष की भूमिका निबा रहे हैं और मीडिया भी कहीं डिखता नहीं है तो मीडिया का रोल हम अदा कर है यह स्थिटी है इस अतरफ भाउन Надरी की नौशाल की सरकार को किस तरख से दिख जी ताकि घरवालों को लगे कि बहु काम कर रही है बच यहीं चलवा है तिन किन मुद्धों को लेकर आप इस तरीके के सोच रहे हैं तो आपको भी पता है और हर साल हमारे देश से लाको की संक्या में लोग बचे बाहर पढ़ने जा रहा है अभी आपने देखा था युकरेन से जो बच्चे लोट के आयों तो पढ़ने ही जाए तहना जब युद के पहले तो अगर मेरे यहां हमारे जो गरीव हैं जो जनता जो समाज के आकरी पायदान पर खड़े हैं हम लोगों के सामने यह तो समस्या है कि बड़े जो पढ़े लिखे जो पैसे वाले लोग है इनके पर गजिए जो पायर पढ़ने जा सकते हैं पढ़ा सकते हैं यह लोग वेकिन हम गरीबग क्या होगा हमारे सामने कोशन माट है तो बीदेसों में फिर कैसे नाम हो रहा है प्रधान मंत्री का उसम आप लोग नाम कर रहों मीडिया बोल रहें डंका बजरा है और हम जंता का वो तो आप दिखानी रहे हो यह जो